Identification Keys and Catalog. In this module, we will discuss what is a key, what are different types of keys, and what are the uses of different types of keys. सबसे पहले की क्या है? की बेसिकली एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो कि आइडेंटिफिकेशन के अंदर हेल्प करता है। तमाम जो बायोलॉजिकल एंटिटीज़ हैं जिसके अंदर प्लांट्स शामिल हैं, जिसके अंदर एनिमल्स शामिल हैं, जिसके अंदर फोसल्स, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या इवन पोलन्स शामिल हैं, आइडेंटिफिकेशन कीज की मदद से इन तमाम जो बायोलॉजिकल एंटिटीज़ हैं उनको आसानी से आइडेंटिफाई किया जा सकता है। अब कीज क्यों कंस्ट्रक्ट की जाती हैं? इस वजह से कंस्ट्रक्ट की जाती हैं कि जो की का यूज़र है उसके सामने सीरीज ऑफ चॉइसेस रखी जाए अबाउट ए पार्टिकुलर करेक्टर, ताकि वो उनमें से जो करेक्ट करेक्टर्स हैं, जो करेक्ट चॉइस है उसको सिलेक्ट कर सके। अब जब ये चॉइस दी जाती है तो जो की का यूज़र है वो हर स्टेप पे एक सही जो ऑप्शन है, जो सही चॉइस है उसको सिलेक्ट करता है और अल्टीमेटली वो अननोन स्पेसिमेन उसको आइडेंटिफाई कर लेता है। अब जब की को इस्तेमाल करते हैं तो हर स्टेप के ऊपर जो की का यूज़र है उसको कुछ क्वेश्चंस के आंसर देने होते हैं और उसने जो चॉइस दी होती है उस चॉइस में से किसी एक करेक्ट चॉइस को सिलेक्ट करना होता है ताकि वो नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ सके। अगर एक की का यूज़र हर स्टेप को करेक्टली फॉलो करता है, करेक्ट चॉइस को फॉलो करता रहता है, तो अल्टीमेटली उसका नतीजा क्या होता है कि वो अथेंटिक और एक्यूरेट तरीके से स्पीशीज को आइडेंटिफाई कर लेता है। लेकिन अगर जो स्टेप्स हैं उनको वो प्रॉपरली फॉलो नहीं कर सकता, सही चॉइस उसने सिलेक्ट नहीं की, तो अल्टीमेटली जो स्पीशीज की आइडेंटिफिकेशन होगी वो भी रॉन्ग होगी। अब अगर ऐसा हो कि की के अंदर जो चॉइस है उसमें सिर्फ दो ही अल्टरनेटिव हो, तो उस सूरत में ऐसी जो की होगी उसको डाइकॉटमस की कहेंगे। डाइकॉटमस की जो है इसको सीक्वेंशियल की, एनालिटिकल की या पाथवे की भी कहते हैं। लेकिन दूसरी सूरत में अगर हर स्टेप पे दो की बजाय ज्यादा ऑप्शंस अवेलेबल हैं, ज्यादा चॉइसेस अवेलेबल हैं, तो ऐसी की पॉलीटोमस की कहलाती है।
अब हम देखते हैं कि कीज़ का जो इस्तेमाल है वो इम्पोर्टेंट क्यों है, क्योंकि जो की है ये ऑर्गेनिज्म की आइडेंटिफिकेशन के लिए हेल्पफुल होती हैं। क्योंकि अगर की अवेलेबल है तो एक जो टेक्सोनॉमिस्ट है उस की को फॉलो करते हुए आसानी से अपने जो स्पेसिमेंस जो कि अननोन स्पेसिमेन है उनको आइडेंटिफाई कर सकता है। लेकिन अगर की अवेलेबल नहीं है तो फिर क्या होगा, फिर ये जो टेक्सोनॉमिस्ट है ये करैक्टर्स की स्टडी करने के लिए thousands, hundreds of thousands of जो कीज या कीज पब्लिश डाटा जो है जो अवेलेबल है उसको कंसल्ट करेगा, और ये एक बहुत हेक्टिक जॉब है क्योंकि अगर की अवेलेबल नहीं है तो जो पब्लिश डाटा है जो कि की की फॉर्म के अंदर नहीं है बल्कि इसके अंदर डिफरेंट करैक्टर्स के बारे में इंफॉर्मेशन है और ये पब्लिश डाटा पब्लिकेशंस की फॉर्म के अंदर है, बुक्स की फॉर्म के अंदर है, तो इसको कंसल्ट करेगा, उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और ये एक हेक्टिक जॉब भी होगी। तो इन तमाम मसाइल से बचने के लिए आइडेंटिफिकेशन कीज बनाई जाती हैं ताकि जो टेक्सोनॉमिस्ट हैं उनके लिए आसानी पैदा हो जाए और वो अननोन स्पेसिमेंस को की को फॉलो करते हुए आसानी से आइडेंटिफाई कर सकें। अब जब एक की का इस्तेमाल करना है तो उस की के इस्तेमाल के दौरान कुछ चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। मसलन सबसे पहले जब की को इस्तेमाल करना है तो जो इंट्रोडक्टरी कमेंट्स हैं अबाउट द कीज, उस की का फॉर्मेट क्या है और जो मुख्तलिफ किस्म की एब्रीवेशंस दी गई हैं उनको प्रॉपरली पढ़ा जाए। दूसरा, हर स्टेप के ऊपर जो राइट चॉइस है उसको सिलेक्ट किया जाए। उसके अलावा अगर की के अंदर कुछ ऐसी टर्मिनोलॉजीज दी हैं जो कि जो रिसर्चर है या जो टेक्सोनॉमिस्ट है उसको उस टर्मिनोलॉजी के मुतालिक इंफॉर्मेशन नहीं है, वो उससे आगाह नहीं है, तो उसको चाहिए कि ग्लॉसरी के अंदर जो डेफिनेशंस मौजूद हैं उनको पढ़े ताकि उसको टर्मिनोलॉजी के बारे में पता चल सके। उसके अलावा अगर कहीं पे मेजरमेंट्स करनी है तो उसके लिए रूलर का इस्तेमाल करें, सिर्फ गेस ना करें, एग्जैक्ट रूलर से मेजरमेंट करके तो फिर की को फॉलो करें। इसी तरीके से जो स्पेसिमेंस को अगर एक रिसर्चर ने एग्जामिन करना है तो क्योंकि मुख्तलिफ करैक्टर्स जो होते हैं उसके लिए एनिमल्स के अंदर वेरिएबिलिटी होती है, एक करैक्टर जो है उसकी डिफरेंट करैक्टर स्टेट्स हो सकती हैं, उसके अंदर डिफरेंट मॉर्फोलॉजिकल वेरिएशंस हैं। इस वजह से की को कंसल्ट करते हुए वो सिर्फ सिंगल जो स्पेसिमन है उसके ऊपर बेस ना करता हो, बल्कि वो सेवरल जो स्पेसिमन है उस स्पीशीज से उनको कंसल्ट करे और फिर की के मुताबिक उनको आइडेंटिफाई करे।